studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
दोस्तों कहते हैं कि power corrupts and absolute power corrupts absolutely. और जनरली ये देखा गया है कि जब भी किसी व्यक्ति के पास पावर आती है, कुछ ही विरले व्यक्ति होते हैं जो उस पावर का इस्तेमाल लोगों की भलाई के लिए करते हैं, लेकिन बहुत से लोग उस पावर का दुरुपयोग करते हैं और अब्यूज़ ऑफ पावर के इंसिडेंट्स हमें देखने को मिलते हैं। ऐसा ही एक इंसिडेंट हमें west Bengal के नॉर्थ 24 परगना डिस्ट्रिक्ट में देखने को मिल रहा है और ये बहुत ज़्यादा शॉकिंग इंसिडेंट है। दरअसल मैं बात कर रहा हूं आपके साथ संदेशखाली नाम के एक गांव की, जो Bengal के नॉर्थ 24 परगना डिस्ट्रिक्ट में मौजूद है और यहां पर देखने को मिल रहा है कि बहुत सारी महिलाएं लार्ज नंबर्स में प्रोटेस्ट कर रही हैं। आखिर ये प्रोटेस्ट किसके लिए है, क्या इसके पीछे कारण है और क्यों सरकार एक तरीके से चुप्पी साध के बैठी हुई है, ये सारे मुद्दे हम डिस्कस करेंगे। और यहाँ पर तृणमूल कांग्रेस का एक लीडर का नाम सामने आ रहा है जिसके ऊपर बहुत ज़्यादा संगीन आरोप लगे हैं। तो ये सारी चीज़ें आज के इस वीडियो में हम आपके साथ डिस्कस करने जा रहे हैं। लेकिन उससे पहले आप सभी की इन्फॉर्मेशन के लिए आपको बता दूं कि अगर आप मुझसे कनेक्ट होना चाहते हैं और यूपीएससी के प्रिपरेशन में आपको कुछ गाइडेंस की ज़रूरत है, क्वालिटी कंटेंट मटेरियल की ज़रूरत है, तो टेलीग्राम पर CSLIVE ग्रुप को ज़रूर ज्वाइन करें एंड इंस्टाग्राम पर हेलो डॉट चंदन शर्मा यहाँ पर मुझे ज़रूर फॉलो करें। इन क्यूआर कोड्स को स्कैन करके you can stay connected with me. And 2024 के प्रीलिम्स की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो एक प्रॉपर होलिस्टिक तैयारी जहां पर कॉम्प्रिहेंसिवली सारे प्रीलिम्स के फैक्ट्स को रिवाइज किया जा सकता है और उन सभी चीज़ों से रिलेटेड आप एमसीक्यूज़ की भी प्रैक्टिस कर सकते हैं through a comprehensive test series, जिसमें 75 से ज़्यादा सेक्शनल टेस्ट और 10 फुल लेंथ टेस्ट होंगे of both GS and CSAT. तो यहाँ पर आप SIP plus studyiq का ज्वाइन कर सकते हैं। CSLIVE कोड लगा के आपको इस कोर्स पे मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा और पूरा सिलेबस 29 अप्रैल तक कंप्लीट हो जाएगा। पूरी तरह अब हम फोकस करेंगे हमारे इस मुद्दे पर और यहाँ पर संदेशखाली में एक लोकल गुंडे के नाम के बारे में बात की जा रही है और अनफॉर्चुनेटली ये टीएमसी के लीडर भी कहे जा रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पर बात ऐसा है कि जिस व्यक्ति की मैं बात कर रहा हूँ वो है शेख शाहजहां, पॉपुलरली भाई के नाम से भी इनको जाना जाता है अपनी लोकेलिटी में। और इसमें कहानी कुछ इस प्रकार की है कि फिफ्थ जनवरी से ये पूरा सिलसिला स्टार्ट हो जाता है। दरअसल एक राशन डिस्ट्रीब्यूशन के स्कैम के केस में, हालांकि इन पे आरोप तो बहुत सारे हैं, लेकिन most recently ration distribution scam के केस में इनके ऊपर एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट का एक छापा पड़ने वाला होता है। कॉन्सिक्वेंटली ईडी की एक टीम संदेशखाली गांव में जाती है इनके घर पे छापा मारने के लिए, लेकिन इनके गुंडे ईडी को रोक लेते हैं to discharge their official duties. इनके साथ असॉल्ट भी होता है ईडी ऑफिशियल्स के साथ, लेकिन किसी तरह ये ईडी ऑफिशियल्स बच के भाग जाते हैं। लेकिन जब शेख शाहजहां को यह पता लगता है कि लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज उनके पीछे हैं, ठीक है, अपने इलाके के ये जिला परिषद के मेंबर भी हैं, लेकिन जब पता लगता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट की लॉ एजेंसीज इनके पीछे पड़ी हुई हैं, तो इनको जो सबसे वायबल ऑप्शन लगती है वो यही है कि भाग लिया जाए, फरार हो लिया जाए। ठीक है, तो तब से ये फरार बैठे हुए हैं। अब इनके फरार होने के बाद इनका जो होल्ड है अपने इलाके पर और जो इनका एक तरीके का डर है अपने इलाके पर, वो डेफिनेटली कमजोर पड़ जाता है, राइट। सो कॉन्सिक्वेंटली बहुत सारी महिलाएं खासकर और बहुत से लोग from schedule caste community of Sandeshkhali village ये बाहर निकल के आ रहे हैं और इन्होंने शेख शाहजहां के ऊपर कई सारे आरोप लगाए हैं, जिसमें से एक आरोप ये जो सबसे सीरियस है वो ये है कि ज़बरदस्ती लोगों के ज़मीन को शेख शाहजहां हथियाते थे, राइट। वहाँ पर प्रॉन कल्टीवेशन करते थे। प्रॉन कल्टीवेशन क्या होता है? एक मछली की तरह होता है, इसको हींग मछली भी कहा जाता है, राइट। इनके लोगों के ज़मीन को ज़बरदस्ती जबरन एक्वायर करके वहाँ पर प्रॉन कल्टीवेशन होती थी और यहाँ तक कि शेड्यूल कास्ट कम्युनिटी की महिलाओं के साथ यौन शोषण भी होता था। यहाँ पर महिलाओं की रिपोर्ट्स आ रही हैं, right. Many women have come forward और अपनी आइडेंटिटी को रिवील ना करते हुए अपनी सेफ्टी और सिक्योरिटी के लिए ही यहाँ पर इन्होंने बताया है कि तृणमूल कांग्रेस के लोग और शेख शाहजहां के गुंडे ये क्या करते थे, घरों में जा जाकर चेकिंग करते थे, सर्वे करते थे कि किस घर में खूबसूरत युवती है। ये युवती कोई भी हो सकती है, किसी की बहन, बेटी, बीवी, और इनको अगवा करके पार्टी ऑफिस ले जाते थे जहां पर पूरी रात उनके साथ शोषण हो जाता था जब तक इन गुंडों की हवस बुझ नहीं जाती थी। बहुत ज़्यादा सीरियस आरोप है और ये सीरियस आरोप अब पूरी नेशनल मीडिया की अटेंशन भी गेन कर रहा है। यहाँ तक कि west Bengal के गवर्नर भी अब एक्टिव हो गए हैं एंड <coughs> सरकार के ऊपर, लोकल गवर्नमेंट यानी स्टेट गवर्नमेंट के ऊपर वहां प्रेशर बन रहा है। लेकिन बात यह है कि आखिर ये शेख शाहजहां है कौन, ठीक है, क्योंकि हो सकता है उनके अपने इलाके में डेफिनेटली लोग इनको जानते होंगे, लेकिन हमें इनके बारे में इस इंसिडेंट से पता लग रहा है। तो let us try to see a little backdrop of this person who is called as Sheikh Shahjahan. बयालीस साल की इनकी उम्र है, भाई के नाम से इनको पॉपुलरली जाना जाता है और बड़ी ही कंट्रोवर्शियल फिगर है। कुछ लोगों के लिए ये मसीहा भी माने जाते हैं, लेकिन बहुत से लोगों के लिए ये आतंक का कारण भी है, ठीक है, भय का कारण भी है। कहा जाता है कि इन्होंने जब ये छोटे थे तो एक छोटे से मछुआरे के रूप में इन्होंने अपना ज़िंदगी गुजारने का काम शुरू किया और थोड़ी देर के बाद ईंटों के भट्टों में भी काम करना स्टार्ट कर दिया इन नॉर्थ 24 परगना डिस्ट्रिक्ट। उसके बाद 2004 में ईंटों के भट्टों के अपने इलाके के ये यूनियन लीडर बन गए। यूनियन लीडर बनने से जो इनको दबदबा आया, वहां से ऑब्वियसली इस तरह के लोगों को पॉलिटिकल पार्टीज भी ढूंढती हैं, because you know कुछ ऐसे लोकल लीडर्स अगर हों तो लोगों का सपोर्ट लेना थोड़ा आसान बन जाता है। Consequently Communist Party of India Marxist unit के साथ इनका संपर्क होता है और उनके लिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाते हैं और उनका you know एक आशीर्वाद कह लीजिए इनके सिर पे रहता है, राइट। अब west Bengal में पॉलिटिक्स ऐसी हैं कि time to time leaders change होते रहते हैं, लेकिन central leadership in West Bengal भले ही चेंज होती गई हो, सीपीआई में भी टर्मोइल रहा हो, लेकिन शेख शाहजहां ने अपना दबदबा और अपना आतंक कायम करके रखा।
2012 में ये तृणमूल कांग्रेस के संपर्क में आते हैं और बहुत जाने माने लीडर्स के साथ ये काम करते हैं, जैसे कि मुकुल रॉय जो तृणमूल कांग्रेस के नेशनल जनरल सेक्रेटरी भी रह चुके हैं, एंड ज्योति प्रियो मलिक जो नॉर्थ 24 परगना डिस्ट्रिक्ट के डिस्ट्रिक्ट हेड थे ऑफ तृणमूल कांग्रेस। मलिक के ये काफ़ी क्लोज हो जाते हैं और इसी क्लोजनेस के चलते ये ग्राम पंचायत के इलेक्शंस लड़ते हैं और डिप्टी हेड बन जाते हैं ऑफ सारबेरिया अग्रहाती ग्राम पंचायत। और धीरे धीरे अब इनके पास पॉलिटिकल पावर भी आ रही है, भले ही एमएलए या you know central level की जैसे पॉलिटिकल पावर होती है वैसी तो नहीं है, लेकिन अपने इलाके में जो बिना इस पावर के जो गुंडई थी अब वो और ज़्यादा बढ़ने के चांसेस हैं, राइट। और देखो ये बड़ा ही सब्जेक्टिव है कि किस तरीके से इनको देखा जाए, क्योंकि कई रिपोर्ट्स ये भी कह रही हैं कि बहुत से फैमिली डिस्प्यूट्स को भी इन्होंने रिजॉल्व करने की कोशिश की है। और नॉर्थ 24 परगना डिस्ट्रिक्ट यानी कि पर्टिकुलरली अगर हम संदेशखाली गांव की बात करें तो वहां पर किसी का भी कोई लफड़ा होता था तो जो गो टू पर्सन था, यानी कि जो व्यक्ति इस लफड़े को सुलझा सकता है, वो कौन था? शेख शाहजहां, राइट। <coughs> तो यहाँ पे इससे ये काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हो रहे हैं। लेकिन फिफ्थ जनवरी के इंसिडेंट्स के बाद जब ये फरार हो गए हैं तो women of that area, Sandeshkhali area, वो बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट में आ रही हैं। और यहाँ पर बैम्बू स्टिक्स, ठीक है, आप देख सकते हैं इमेजेस में भी कि बांस की लकड़ियों को लेकर ये प्रोटेस्ट कर रहे हैं, ठीक है, काफ़ी बड़े नंबर्स में ये आ रहे हैं। और लोकल पुलिस स्टेशंस को घेर कर इन्होंने डिमांड की है कि शेख शाहजहां और उनका एक बहुत ही क्लोज एड शिवा प्रसाद हाजरा, इनको अरेस्ट किया जाए, ठीक है। अब फरवरी नाइन्थ के करीब एक इंसिडेंट आता है कि ऐसे ही गुस्से भरी विमेन ने, ठीक है, महिलाओं के बीच में जो आक्रोश है और एक जो फ्रस्ट्रेशन थी against the lawlessness in West Bengal, उसके चलते इन्होंने तीन पोल्ट्री फार्म्स में आग लगा दी। इन महिलाओं की एक्सप्लेनेशन या इन महिलाओं की जस्टिफिकेशन ये थी कि ये तीन पोल्ट्री फार्म्स उस ज़मीन पर बने हैं जिनको जबरन इनसे हथियाया गया था और शेख शाहजहां का इसमें एक बहुत बड़ा हाथ था। जब ये इंसिडेंट हुआ कि तीन पोल्ट्री फार्म्स में आग, आग लगी तो तब जाकर नेशनल मीडिया और वेस्ट बंगाल की जो सेंट्रल लीडरशिप है, टॉप लीडरशिप है, वहां तक भी ये बात पहुंच गई। सो मच सो that कि यहाँ के जो गवर्नर साहब हैं, that is C V Ananda Bose, ये केरला के दौरे पर थे। इन्होंने अपने दौरे को कट शॉर्ट किया और इमीडिएटली डिसाइड किया कि संदेशखाली में जो भी माहौल चल रहा है उसको समझने की कोशिश करें और एक रिपोर्ट तैयार करके केंद्र सरकार को इन्फॉर्म किया जाए सो that जो भी नेसेसरी सपोर्ट मिल सकता है फ्रॉम द सेंट्रल गवर्नमेंट वो मिल जाए, राइट। और जो भी इनजस्टिस हो रहा है उसको भी सही किया जाए, लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन किया जाए, राइट। तो यहां पर जब इन्होंने महिलाओं से ग्राउंड लेवल पर जाके बात की, इंटरैक्ट किया, तो इनको पता लगा कि जो सिचुएशन है वो बहुत ज्यादा चौंका देने वाली, राइट, बहुत ही ज्यादा दुखद और इंसान को अंदर से हिला देने वाली सिचुएशन है। जो रिपोर्ट्स मिल रही थी, राइट, वो अंदर से सबको हिला देने वाली सिचुएशन है। आप खुद समझिए कि नॉर्मल आम लोग रह रहे हैं, सबके घरों में बहन बेटियां होती हैं, अब ऐसे गुंडे आकर उनको उठा ले जाएं, राइट, और जबरन उनका शोषण करें, तो ये स्थिति ये लॉलेसनेस की अति है, right, and something has to be done. इन्होंने एक रिपोर्ट तैयार की और रिपोर्ट में इन्होंने ये मेंशन किया कि यहाँ के लोकल महिलाओं की खासकर ये डिमांड है कि एक स्पेशल टास्क फोर्स का या फिर स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम का निर्माण किया जाए, जिससे कि ये जितनी एलिगेशंस हैं इस पर जांच हो और जो भी अपराधी हैं, जो भी कॉन्विक्ट्स हैं, जिन्होंने भी ये गलत काम किया है, उनको सजा सुनाई जाए, राइट। अब जब ये सारी स्थिति हो रही है तो डेफिनेटली west Bengal की स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर भी काफी सारे सवाल बन के आ जाते हैं, राइट। तो स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन क्या कर रही है? तो गवर्नर साहब की इस ट्रिप ने स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क लगा दिया और इस क्वेश्चन मार्क का आंसर करने के लिए माननीय मुख्यमंत्री west Bengal के इन्होंने कहा है कि जो भी रिस्पॉन्सिबल हैं उनको हमने जेल में डाल दिया है, सिचुएशन को हम बहुत क्लोजली मॉनिटर कर रहे हैं और जो भी जरूरी स्टेप्स लेने की आवश्यकता है वो हम लेंगे। अब west Bengal की पुलिस ने क्या किया? आपको लगेगा कि शायद जो शेख शाहजहां हैं इनके ऊपर एलिगेशंस लगी, शायद इनको अरेस्ट कर लिया गया है, जिनकी डिमांड भी बेसिकली की जा रही है, बट नहीं, एक्चुअली ऑपोजिशन के दो लीडर्स को अरेस्ट कर लिया गया है by West Bengal police, right. ये कौन है? सीपीआई मार्क्सिस्ट के एमएलए संदेश खली, नृपदा सरदार, ठीक है, मार्क्सिस्ट के जो एमएलए हैं, सीपीआई मार्क्सिस्ट के एमएलए फ्रॉम संदेश खली नृपदा सरदार और बीजेपी के एक लीडर विकास सिंह, इनको अरेस्ट कर लिया गया है, ठीक है। इनके ऊपर एलिगेशंस थी कि ये भीड़ को या लोगों को भड़का रहे हैं, तो उन एलिगेशंस के चलते इन्हें अरेस्ट कर लिया गया है। और पुलिस ने प्रोहिबिटरी ऑर्डर्स जहां पे मूवमेंट रिस्ट्रिक्ट हो जाती है संदेश खली में, इसको लागू कर दिया है। इसी की वजह से जब leader of opposition in West Bengal legislative assembly that is Suvendu Adhikari, वो संदेश खाली विजिट करने जा रहे थे तो उनको रोक लिया गया। यहां तक कि बीजेपी के national president in West Bengal Sukanta Majumdar, इनके साथ पुलिस की मुठभेड़ भी हुई, जिसकी वजह से सुकांता मजूमदार एक नेशनल पार्टी के, ठीक है, या मेन ऑपोजिशन पार्टी जो west Bengal में है, उनके जो west Bengal के प्रेसिडेंट हैं, ठीक है, तो उनको ऐसी चोट लगना इस मुठभेड़ में ये बड़ी बात है और इन क्लैशेस की वजह से ये हॉस्पिटल में हैं, इनकी इंजरीज की ट्रीटमेंट चल रही है। तो situation is not so normal, भले ही इसको क्लोजली मॉनिटर कर लिया जाए लेकिन सिचुएशन नॉर्मल नहीं है। इस सब इंसिडेंट के बाद west Bengal की एडमिनिस्ट्रेशन ने ये जस्टिफिकेशन दी है कि हमने 10 सीनियर आईपीएस ऑफिसर्स की लीडरशिप के अंडर एक कमेटी, एक पैनल बनाया है जो ये सारी की सारी एलिगेशंस के ऊपर जांच पड़ताल करेंगे और अपनी रिपोर्ट सबमिट करेंगे। लेकिन साथ ही साथ होना ये चाहिए कि जो भी सिचुएशन चल रही है वो ट्रांसपेरेंटली लोगों तक उसके बारे में वो इंफॉर्मेशन पहुंचाई जाए, बट ऐसा हो नहीं रहा। क्यों? क्योंकि national commission of schedule caste, जो कि क्योंकि जितने पीड़ित हैं उनमें से ज्यादातर लोग शेड्यूल कास्ट कम्युनिटी को बिलोंग करते हैं, तो national commission of schedule caste ये विजिट करना, इनकी डेलीगेशन विजिट करना चाहती थी, लेकिन इनको भी संदेश खाली गांव विजिट करने से west Bengal पुलिस रोक रही है। एंड नेशनल वुमेन्स कमीशन, इनके भी रिप्रेजेंटेटिव्स को संदेश खाली में प्रवेश करने नहीं दिया जा रहा। बट जैसे तैसे एक delegation of national commission for schedule caste, जिनको अरुण हल्दर लीड कर रहे थे, ये संदेश खाली में पहुंचते हैं और वहां पर रेजिडेंट से बात करते हैं। बात करने पर पता लगता है कि आरोप बहुत ज़्यादा सीरियस हैं और जो आप बीती इन्होंने इन लीडर्स को बताई, ठीक है, अरुण हल्दर की टीम को बताई, वो काफ़ी ज़्यादा रूह को काम कंपा देने वाली सिचुएशन है। ये सिचुएशन से इवन जुडिशरी भी एक ब्लाइंड आई नहीं रख सकती, जुडिशरी भी इस सिचुएशन से वाकिफ है एंड कॉन्सिक्वेंटली कैलकाटा के हाई कोर्ट ने सेक्शन 144 को रिवोक किया था। दरअसल सेक्शन 144 को इंपोज किया जाता है जब आप बहुत ज़्यादा भीड़ को इकट्ठा नहीं होने देना चाहते, राइट। तो इस तरह की सिचुएशन में कई बार एडमिनिस्ट्रेशन, कई बार ऐसा होता है कि मिसयूज भी हो जाता है ऐसी प्रोविजन का कि ऑपोजिशन लीडर्स को, you know, elections का माहौल चल रहा है, कुछ भी हो सकता है, वायलेंस भी भड़काई जा सकती है या बहुत सी पॉसिबिलिटीज होती हैं। तो एडमिनिस्ट्रेशन कई बार सेक्शन 144 इंपोज कर देते हैं, जो कि एक तरीके का एक ब्लैंकेट बैन है कि इन जनरल ही कोई ज़्यादा नंबर्स में सड़कों पर नहीं इकट्ठा हो सकता, तीन या तीन से ज़्यादा लोग सड़क पे इकट्ठे नहीं हो सकते, ठीक है। तो यहाँ पर हाई कोर्ट ने कहा है कि सेक्शन 144 इंपोज नहीं किया जाएगा, रादर जो डिस्टर्ब्ड एरियाज हैं वहां पर आप प्रोहिबिटरी ऑर्डर्स लगाओ, ये नहीं कि कुछ जगहों पर डिस्टर्बेंस है आपने बहुत बड़े एरिया में 144 ये धारा लागू कर दी, राइट। और इसी के साथ साथ कैलकाटा हाई कोर्ट के जस्टिस अपूर्व सिन्हा रे, इन्होंने सुओ मोटो कॉग्निसेंस ली। सुओ मोटो कॉग्निसेंस का मतलब होता है इस पूरे मामले में खुद से एक इनिशिएटिव लिया, जहां पर इन्होंने इन लोकल वुमेन की एलिगेशंस के ऊपर सीरियसनेस दिखाते हुए, राइट, स्टेट गवर्नमेंट को ऑर्डर्स दिए हैं कि एक हफ्ते के अंदर अंदर इस पूरे मामले पर रिपोर्ट तैयार करके कोर्ट को सबमिट की जाए। अब इस पे एलिगेशंस बहुत सीरियस हैं, राइट, एंड आप और हम सब समझते हैं कि ऐसे मामलों में पॉलिटिक्स नहीं होनी चाहिए, right. And criminalisation of politics is a very important part of your UPSC IAS exam as well. इसको हम डिटेल में हमारे P2I बैच के अंदर करते हैं। P2I बैच जो है वो यूपीएससी 2025 को टारगेट करने वाला studyiq द्वारा एक कॉम्प्रिहेंसिव बैच है, जिसमें Daily Live Classes से आपके बेस बनाए जाते हैं। लाइव क्लास के बाद आपको हैंड रिटन नोट्स हमारी ही टीम देती है, एक डेडिकेटेड मेंटोर आपके साथ कनेक्ट किए जाते हैं जिनसे कि आप किसी भी तरह के डाउट पूछ सकते हैं, चाहे वो स्ट्रैटेजी रिलेटेड हो, टेक्निकल हो, या फिर बुक्स आपको समझ नहीं आ रही कि कौन सी पढ़ूं, तो वहां पर भी वो आपको गाइड कर सकते हैं, राइट। अलॉन्ग विद दैट हफ्ते में आपका एक दिन एमसीक्यूज का टेस्ट होता है जिससे कि प्रैक्टिस हो जाती है, और डेली बेसिस पे मेंस के आंसर राइटिंग प्रैक्टिस होती है जिससे वहां पर भी बहुत कुछ आप सीखते हो। ये सारी चीजें, राइट, अलॉन्ग विद दिस आपको प्रीलिम्स और मेंस का क्रैश कोर्स भी मिलेगा before 2025 prelims and 2025 mains, right. तो एंड टू एंड प्रिपरेशन के लिए this is the best course and CSLIVE code से आप studyiq की ऐप या वेबसाइट पर जाकर इस पे मैक्सिमम डिस्काउंट के साथ एक अफोर्डेबल प्राइस में इसमें एनरोल कर सकते हैं, which is only rupees 25,000, right. Description में लिंक है, आप इस कोर्स को चेकआउट कर सकते हैं। एंड इस क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स का कैसे रेजोल्यूशन निकलता है, आइडियली होना तो ये चाहिए कि स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट कोऑपरेट करें, राइट, एंड किसी को रोकने की बजाय जो एलिगेशंस हैं उन पर सीरियसली जांच पड़ताल करके, ठीक है, सेंटर के रिप्रेजेंटेटिव्स और स्टेट के रिप्रेजेंटेटिव्स दोनों से, दोनों को यूज करके एक एसआईटी बनाकर एलिगेशंस में जांच पड़ताल की जाए और ये इंश्योर किया जाए कि इस तरह के लोगों को पॉलिटिक्स में एंट्री भी नहीं मिलनी चाहिए, राइट। अगर एलिगेशंस जो हैं वो वाकई में उनमें वास्तविकता है, जो कि अभी तक रिपोर्ट्स के हिसाब से लग तो रहा है, but ultimately it is a very subjective opinion, ये जांच पड़ताल के बाद ही पता लग पाएगा। उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो ने आपको इन्फॉर्मेशन दी। अगर वीडियो अच्छा लगे इसको लाइक जरूर कीजिएगा और बहुत जल्द आपसे अगले मुद्दे में मैं डेफिनेटली मिलूंगा। Till then keep practicing, keep revising, stay blessed, see you soon, thank you so much.
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।